कि हेलो फ्रेंड्स आप सब का स्वागत है एक बार फिर से mobile रिपेरिंग के स्कोर्स में आज का जो हमरा टॉपिक है वह कोईल पर है mobile में जो यूज होने वाला कोईल है वह कैसा होता है वह ब्लैक कलर का का सिम्बल इस तरह से होता है और उसे आर से रिनोट करते हैं जिब कि इसे एल से रिनोट करते हैं कि इसमें सप्लाई एक साइड से इन होती है तो दूसरे साइड से आउट होती है ठीक है सप्लाई एक साइड से इन होती है तो दूसरे साइड से आउट होती है यह होता है क्वाइल अब होता यह है कि यहां जितने भी तरह के क्वाइल आपको दिख रहा हैं यह सब अब अलग अलग size के और अलग अलग value के coil हैं आपके यहां जो ऊपर के coil दिख रहा है वह maximum आपको laptop के motherboard में मिल जाएंगे और यह Repeals जो हैं वो mobile के motherboard में मिलेंगे laptop के motherboard में मिलेंगे और यह 3 क्वाल है यह component level के electronics लॉर्णिक्स में मिलेंगे जबकि सऺण में आपको यह निजल आ रहें जो मिलेंगे जैसा कि हमें एक यहां ओपर में एक इमेज मिला ऊत्यक्त जिसमें जो कॉईल है कि वह ब्राउन सेप में दिख़ात और ब्लैक सेप यह कॉईल है जिसे मैं हाईलाइट कर रहा हूं, यह कौाइल है, यह कौाइल है, यह कौाइल है, और यह कौाइल है, जितने भी यह ब्राउन सेप या ब्लैक सेप में हैं, यह कौाइल इनके अंदर वाइर्स के फेरे होंगे ऐसे राउंड राउंड में, ठेक है, राउंड राउंड में ऐस students के लिए हैं, जो science side के student नहीं है, जो उतना ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, और mobile स्वायल के तर्फय स्वायल से जाती है, आगर यह कोईल किसी Ic के साथ कनेक्ट है तो यह कोईल supply को boost भी कर देती है कि अगर दर से 4ड जाती है तो आउट होने वाली supply 4 वोल्ट से मैक्स होगी 4 वोल्ट से ऊपर होगी ठीक है बुस्ट का मतलब यह होता है कि four बोल्ट से बड़ा वोल्ट आउट करेगा हो सकता है 10 बोल्ट आउट करें हो सकता है 25 बोल्ट आउट करे वो डिपेंड करता है कि जो क्वाइल है वो कितने वैल्यू का है और उसके साथ जो इसी लगी है वो इस क्वाईल से सप्लाई को कितना बूस्ट करना चाहती है ठीक है तो कोईल जो होता है चिप लेवल में आपको ऐसा दिखेगा या फिर अभी जो उपर इमेज में दिखा आपको ब्राउन सेप में वैसा होगा ठीक है तो यह ऐसा बस इतना जानी है आप लोग जो स्टुडेंट साइन्स स्ट्रिम के नहीं है वो इतना जाने कि बुस्ट करेगी बुस्ट कोईल नहीं है तो जो वोल्टेज इन करेगी चार वोल्ट इन करेगी तो चार वोल्ट आउट भी कर जाएगी है ठीक है तो आसा करता हूं आपको यहां क्वाइल आपको दिख रहा है क्वाइल में क्या होगा दोनों साइड हम कह सकते हैं कि प्लस करते हैं कि इसको हम koil को किस से करते हैं L से करते हैं इसका symbol L है और ये इसे डायग्राम में इसे ऐसे इस तरह से राउंड सेप में दिखाय जाता आगे कि हम आगे बात कर YouTube का जो basic concept है boost coil होता है वह किस तरह से काम करता है circuit diagram में जिससे display की यो light की supply होती है भीस से जो साइन साइट से पढ़े हुए हैं वह अब इस बात के जड़ तक जाएंगे कि आखिर यह जो वोल्टिज है वह इस साइड अगर फॉर बोल्ट इन हो रहा है तो एक आईसी के मदद से यह 25 बोल्ट में कैसे कनोट हो जाता है इसके जड़ तक जाएंगे तो उसके लिए आगे आप वीडियो में बने रहे हैं कि अब हम क्लास 10 में हमें फैराडे का सेकेंड लौ पढ़ा है फैराडे फस्त लौ सेकेंड लौ उसमें क्या है पहले तो हमने यह पढ़ा है कि जब किसी वायर में और स्टेट का परियोग है जो करेंट फ्लो करता है तो उसके चारों तरफ मैगनेटिक फिल्ड चुमबकी इचे तरफ बी उत्पन होता है जुआ से डिनोट करते हैं कि अगर करेंट एक एमपीयर का है तो कुछ इंपीयर को बढ़ाकि दो इंपीयर कर दिया जाए तो पहले का जो कि मैगनेटिक फिल्ड होगा उसका दो गुना उसके चारों तरफ एसे राउंड राउंड गोल गोल कर दिया जाए करेंट वायर में जब वायर में जो अधाया माइटिक ह wichtig हो रहे लाए और दूस्मेटिक फिल्ड' की इंटैंसिटी मिलेगी कि कि तो हमें इससे प्रूब होता है कि यहां इसके चारों तरफ लपेट दिया जाए गोल-गोल को अईल की तरह तो जो अगर वाइर को लपेट दिया जाए गोल करके और उसमें current flow हो आई तो इसमें जो magnetic field होगा वह सीधा हो जाएगा ठीक उसका उलटा जब वाइर सीधा था तो और यह नॉर्थ पुल से चुंबकी बल रिखाएं बाहर निकलती हैं माइनी फिल्ड बाहर निकलता है नॉर्थ पॉल से और साउथ पॉल से इंटर करता है यह यह पोल की तरह काम करने लग गया इसमें करेंड के अमांट को बढ़ाएंगे तो यह जो लाइन्स कीची जा रही है मैगनेटिक फिल्ड की उनकी संख्या बढ़ जाएगी क्योंकि जब करेंट ज्यादा होगा तो मैगनेटिक फिल्ड भी क्या होगी ज्यादा होगी और जब करेंट कम होगा तो magnetic field भी अपने आप क्या हो जाएगी कम हो जाएगी इतना समस्ज में आजा अब करना यह है कि फैराडे का second law जो है वो यह कहता है कि जब किसी कुंडली में धारा में परिवर्तन करते हैं जब किसी कुंडली में धारा में होता है क्योंकि यह रिखाए हैं इनकी संख्या बढ़ेगी और घटेगी तो इसमें फ्लक्स में परिवर्तन होगा विद्धुत भाख बल होता है । फाइब बाई डेल्टा टी यह फॉर्मूला होता है जिसमें यह जो वैल्यू है वह एक बराबर है इसे हम बोलते हैं विद्धुत वहक बल्ट किसी कुंडली में अगर हम धारा में परिवर्टन करते हैं तो बगल में रखी किसी दूसरी कुंडली में अपने आप एक बोल्ट विद्धुत वहकबल आता कहां से हैं फलक्स परिवर्तन के रिडात्मक धर के बराभर होता है जितना ज्यादा群रा प्रिवर्टन करुंगली तो इस कुंडली से गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या ही flux कहलाती है flux एक संख्या है वो संख्या जो बल रेखाएं गुजर रही है 10 बल रेखाएं होगी तो फ्लक्स 10 होगे तो जितना जादा इसमें current में परिवर्तन करेंगे है उतना ज्यादा यहां से flux क्या होगा रेखाएं बाहर निकलेंगी और इसमें परिवर्तन होगा और उतना ज्यादा voltage इसमें कुंडली में उत्पन हो और वही voltage सब्सक्राइब सबूंब्स तक यह हाई हो जाएगा काफ़ी ज्यादा सब्सक्राइब करता है इसका मतलब कि अगर हम इसमें डीसी बोल्टेज के जगह एसी बोल्टेज दे क्वाइल में तो इसमें करेंट में परिवर्तन होगा और यह एसी बोल्टेज की वज़ा से बगल में रखी कुंडली में अपने आप कुछ बोल्टेज आ जाएगी एसी बोल्टेज प्रिवियस बोल्टेज में एड होती चली जाएगी जिससे होगाई है एक बोल्टistä इस भगल रखे कुंडली में भी आईकी और इस वैयम की कुंडली में भी वह उत्पन होगी किम इसमें भी तो फॉक्स हो रही है तो यह जो होगए हृए वह इस प्रिभीयस बोल्टस और यहां लगाया गया यह दोनों आपस में कनेक्ट हैं यह माइनस पीन है और यहां पर फीडबेक और यहां पर इन इनेबल जैसे ही इस आइसी को इनेबल सप्लाई मिलेगी और इन दोनों से एक कौईल कनेक्ट होगा लीओ जैसे साइसी को पावर इस से इनेबल सप्लाई मिलेगी यह सी काम करना शुरू करतेगा और आःची एक डैयोटसे पास होके एक जिसे फिल्टर होके आगे पास होजता है और यह जो फिल्टर होने करेगी यह जो इस पॉइंट पर चार बोल्टेज होगा उस बोल्टेज को बार बार यह ग्राउंड से ग्राउंड मतलब माइनस इस बोल्टेज को बार बार यह ग्राउंड से क्या करेगी टच करेगी जैसे माली जी कोई यह बोल्टेज है अगजिए यहां पर बोल्टेस है कोई यह जिरो लाइन है एक्सेस है यहां अगर टैन वोल्ट है इसे ही आइसी इस फाइब वोल्ट को ग्राउंड से टच करेगी तो डरेक्टली ड्रॉप होने लगेगी और ड्रॉप होके क्या हो जाएगी सिरो और टपवल्ट होने लगे तो यह इसी बार-बार इस फोर बोल्ट को ग्राउंड सेО्ट आप बार बर ग्राउंड होता रह तो यह आईसी कुछ करती नहींग है एक एक इनेबल सिगनल आने पर यह वोड़ बैटरी की जो सप्लाई है इसको ग्राउंड से यूं बार पर टच करती है जिससे क्या होता है यह एसी वोलटेज़ बन जाता है और यह एसी वोलटेज इस्क वोलटेज में जैसा वोलटेज वैसा ही करेंट करेंट घरिए करेगा अप वोल्टेज होता है और ये वोल्टेज इस प्रिविएस बोल्टेज से जो 4 बोल्ट उस से में एड़ होता चला जाएगा इसे क्या होगा यह बढ़त certain बढ़ते बढ़ते 20 बोल्ट में 20 ऑपचीज बोल्ट यह 50 ऑजैसा ये की चाहेगा जितनी बार की इसको प्लस को माईनस से जितनी बार एक से केंड में टच करेगा उसी के अकॉर्डिंग बोल्टेस बनेगा या तो 20 बोल्ट या तो पचीज बोल्ट या तो 50 बोल्ट बनेगा जैसे वह AC होगा क्योंकि AC कर रहा है तो AC बनेगा और वह AC डायोड से पास हो आपको यह समझ में आए तो वीडियो को फिर से रिवाइन करके देखें आपको जरूर समझ में आ जाएगा अगर साइन्स स्ट्रिम के आप स्टूडेंट हैं और साइन्स को अच्छे से पढ़ा है प्लास 10 और 12 में तो आपको यह बात जरूर समझ में आएगी कि एसी हो गया यह हो गया यह लो हो गया तो हाई-लो हाई-लो बनने का मतलब क्या है यह है यह हाई-लो हाई-लो एसी में जो होता है एक सेकंड में एक सिकंड में कितनी पज़ता है 50 50 अच्षा कि फ्रेक्वेंसी कितनी होती है 50 अच्षा कह सी मतलब calculus एक से चक्रों की संख्या यह हाइलो हाइलो Aujourdस्ग किप फ्रेक्वेंसी हुती तो जैसा किरेगा वयसे ही इसकी पर रुख जाएगा और वो बोल्टेज एसी में होगा वो डीसी से पास होगा तब जाके एलेडी का एनोड सप्लाई 25 बोल्ट या 50 बोल्ट जैसा रिक्वाइर्मेंट होगा वैसा बनेगा ठीक है तो आपने को देखा क्वाइल कैसा होता है ब्राउन या ब्लैक कलर का होगा उसमें दोनों टर्मिनल्स पॉजिटिव लाइन पर माने जाते हैं यह पॉजिटिव यह भी क्या है पॉजिटिव इधर से करेंट अंदर जाएगा इधर से करेंट पास करेगा इधर से बोल्टेज आपका जाएगा इधर बोल्टेज निकल जाएगा ठीक है लाइट क्या ह होता है बूस्ट क्वाइल क्या होता है कैसे बूस्ट क्वाइल काम करता है और बोल्टेज को बूस्ट करता है यहां पर बोल्टेज बूस्ट होके कैसे 25 बोल्ट से 50 बोल्ट तक बन जाता है कि उसको आपने अभी देखा है कि क्वाइल की टेस्टिंग को देखेंगे मल्टी मीटर से क्वाइल टेस्ट किया जाता है बीप रेंज पर बीप रेंज क्या होता है कि बीप रेंज पर मल्टी मेटर साउंड देता है आवाज करता है अब जैसे माली जी आपका कोई मल्टी मेटर है और मल्टी मेटर में आप है कां 問 वायर्स होतीं माल्टी मेटर में किसी एक वायर किसी अवायर को आप लीजिए कंटिनुटी रेंज पर करकर किसंद पर तक रहना करकर किसी एक वाइर करो दू Seems कूंछ को अगर यह साउन्ड करता है के मैल्टिमिटर्शान दाथा इसका मतलब यह कौयल सई है क्योंकि ऐस्ट के फे और जिसमें इसलहाइर जाइब करें इस साइड फ्रकाण कर halal को आशा करता है आपको इस वीडियो समझ में आयो?